नमस्कार दोस्तों, मैं सारिका पंकज। आप देख रहे हैं Nirman IAS के यूट्यूब चैनल को। आज के ऑडियो आर्टिकल का टॉपिक है सतत विकास लक्ष्य, sustainable development गोल। आज के इस विषय में हम किन मुद्दों पर चर्चा करेंगे वो सबसे पहले आपको बताते हैं। पहला होगा सतत विकास लक्ष्य क्या है, दूसरा एसडीजी के सत्रह लक्ष्य क्या हैं, तीसरा है क्या थे सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य, चौथा है सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2019, पांचवा यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न। तो आइए शुरू करते हैं। सतत विकास लक्ष्य क्या है? हम दुनिया का कायाकल्प करने की दहलीज पे खड़े हैं। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने संयुक्त राष्ट्र के माध्यम से सत्रह सतत विकास लक्ष्यों की ऐतिहासिक योजना शुरू की है, जिसका उद्देश्य वर्ष 2030 तक अधिक संपन्न, अधिक समतावादी और अधिक संरक्षित विश्व की रचना करना है। सत्रह सतत विकास लक्ष्य और 169 उद्देश्य सतत विकास के लिए 2030 एजेंडा के अंग हैं, जिसे सितंबर 2015 में संयुक्त राष्ट्र सभा की शिखर बैठक में एक सौ तिरानवे सदस्य देशों ने अनुमोदित किया था। ये एजेंडा पहली जनवरी 2016 से प्रभावी हुआ है। इन लक्ष्यों को निर्धारित करने के लिए हुई अभूतपूर्व परामर्श प्रक्रिया में राष्ट्रीय सरकारों और दुनिया भर के लाखों नागरिकों ने मिलकर बातचीत की और अगले 15 वर्ष के लिए सतत विकास हासिल करने का वैश्विक मार्ग अपनाया। 2030 के लिए वैश्विक एजेंडा का मूल मंत्र सार्वभौमिकता का सिद्धांत है, कोई पीछे न छूटे। इन उद्देश्यों पर अमल के लिए ज़रूरी है कि ये सभी सरकारों और काम करने वालों के लिए प्रासंगिक होने चाहिए। विकास को अपने सभी आयामों में सभी के लिए हर जगह समावेशी होना चाहिए और उसका निर्माण हर किसी की, विशेषकर सबसे लाचार और हाशिए पर जीते लोगों की भागीदारी से होना चाहिए। और अब समझेंगे एसडीजी के सत्रह लक्ष्य। लक्ष्य पहला, शून्य गरीबी, गरीबी के सभी रूपों की पूरे विश्व से समाप्ति। चरम गरीबी का उन्मूलन, एक दशमलव पच्चीस डॉलर दैनिक आय को चरम गरीबी के रूप में परिभाषित किया जाता है। 2030 तक गरीबी की सभी पहलुओं में 50 प्रतिशत तक की कमी लाना है। लक्ष्य दो, शून्य भूखमरी यानी भूखमरी उन्मूलन। भूख की समाप्ति, खाद्य सुरक्षा और बेहतर पोषण और टिकाऊ कृषि को बढ़ावा। 2030 तक कुपोषण के सभी रूपों को समाप्त करना तथा 2030 तक कृषि उत्पादकता तथा लघु स्तर के उत्पादों की आय को दोगुना करना। 2020 तक बीजों की अनुवांशिक विविधता को बनाए रखना। लक्ष्य तीन, उत्तम स्वास्थ्य एवं खुशहाली। स्वस्थ जीवन जीवन सुनिश्चित करना तथा सभी उम्र के लोगों के रहन सहन को सुदृढ़ करना। 2030 तक वैश्विक मातृत्व मृत्यु दर को प्रति 100 जीवित जन्म पर 70 से कम करना। 2030 तक 9000 तथा 5 वर्ष से कम उम्र के वैसे बच्चों को मरने से रोकना जिन्हें बचाया जा सकता है। 2030 तक एड्स, टीबी, मलेरिया तथा उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों की महामारी का उन्मूलन तथा हेपेटाइटिस और जल से पैदा होने वाली बीमारियां एवं संक्रामक रोगों पर काबू पाना। लक्ष्य चार, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। वर्ष 2030 तक सभी लड़कों एवं लड़कियों को निःशुल्क समान व गुणवत्तापूर्ण प्राथमिक तथा माध्यमिक शिक्षा सुनिश्चित करना। वर्ष 2030 तक सभी पुरुष एवं महिलाओं का गुणवत्तापूर्ण तकनीकी और वोकेशनल शिक्षा तक सस्ते में पहुंच सुनिश्चित कराना। लक्ष्य पाँच, लैंगिक समानता। औसतन वर्ष 2030 तक महिलाओं के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव पर हिंसा की समाप्ति दिन में तस्करी भी शामिल है। बाल विवाह, भ्रूण हत्या, बलात्कार इत्यादि की पूर्ण समाप्ति। निर्णयन के सभी स्तरों पर महिलाओं की पूर्ण भागीदारी। लक्ष्य छह, स्वच्छ जल एवं स्वच्छता। 2030 तक सुरक्षित वहनीय पेयजल तक सभी की पहुंच सुनिश्चित करना। 2030 तक खुले में शौच की प्रवृत्ति की समाप्ति। लक्ष्य सात, सस्ती एवं प्रदूषण मुक्त ऊर्जा। सभी के लिए अफोर्डेबल, विश्वसनीय, सतत एवं आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच सुनिश्चित कराना। लक्ष्य आठ, उत्कृष्ट कार्य और आर्थिक समृद्धि। सभी के लिए समावेशी एवं सतत आर्थिक विकास तथा पूर्ण व उत्पादक रोजगार एवं मर्यादित कार्य का संवर्धन करना। 2025 तक बाल श्रम के सभी रूपों की समाप्ति। 2020 तक युवा रोजगार के लिए वैश्विक रणनीति का विकास। लक्ष्य नौ, उद्योग नवाचार एवं बुनियादी सुविधाएं। सहनशील इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण, समावेशी व सतत औद्योगिकीकरण का संवर्धन तथा नवाचार को बढ़ावा देना। लक्ष्य दस, आर्थिक असमानता। देश के भीतर तथा विभिन्न देशों के बीच असमानता में कमी करना। लक्ष्य ग्यारह, सुरक्षित, लचीले और टिकाऊ शहर और मानव बस्तियों का निर्माण।
लक्ष्य बारह, स्थायी खपत और उत्पादन पैटर्न्स को सुनिश्चित करना। लक्ष्य तेरह, जलवायु परिवर्तन और उसके प्रभावों से निपटने के लिए तत्काल कार्रवाई करना। लक्ष्य चौदह, स्थायी सतत विकास के लिए महासागरों, समुद्रों और समुद्री संसाधनों का संरक्षण और उपयोग। लक्ष्य पंद्रह, सतत उपयोग को बढ़ावा देने वाले स्थलीय पारिस्थितिकीय प्रणालियों, सुरक्षित जंगलों, भूमि क्षरण और जैव विविधता के बढ़ते नुकसान को रोकने का प्रयास करना। लक्ष्य सोलह, सतत विकास के लिए शांतिपूर्ण और समावेशी समितियों को बढ़ावा देने के साथ ही साथ सभी स्तरों पर इन्हें प्रभावी, जवाबदेहपूर्ण बनाना ताकि सभी के लिए न्याय सुनिश्चित हो सके। लक्ष्य सत्रह, सतत विकास के लिए वैश्विक भागीदारी को पुनर्जीवित करने के अतिरिक्त कार्यान्वयन के साधनों को मजबूत बनाना। अब हम समझते हैं कि क्या थे सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य एमडीजी। पहला, भूखमरी तथा गरीबी को खत्म करना। दूसरा, सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा हासिल करना। तीसरा, लिंग समानता तथा महिला सशक्तिकरण को प्रचारित करना। चौथा, शिशु मृत्यु दर घटाना। पांचवा, मातृत्व स्वास्थ्य को बढ़ावा देना। छठा, एचआईवी एड्स, मलेरिया तथा अन्य बीमारियों से निजात पाना। सातवां, पर्यावरण सततता। आठवां, वैश्विक विकास के लिए संबंध स्थापित करना। गौरतलब है कि भारत ने लक्षित लक्ष्यों में से एचआईवी एड्स, गरीबी, सार्वभौमिक शिक्षा तथा शिशु मृत्यु दर में निर्धारित मानकों को 2015 तक प्राप्त कर लिया है, जबकि अन्य लक्ष्यों की प्राप्ति में भारत अभी भी बहुत पीछे है। हालाँकि सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्यों को एजेंडा 2030 में निहित लक्ष्यों के अंतर्गत ही शामिल कर लिया गया है। एसडीजी लक्ष्यों को प्राप्त करने में यूएनडीपी की भूमिका। एसडीजी 1 जनवरी 2016 से प्रभाव में आ गए तथा यूएनडीपी की निगरानी व संरक्षण में ये अगले वर्ष 2030 तक प्रभावी रहेंगे। संयुक्त राष्ट्र की प्रमुख एसडीजी लक्ष्य प्राप्ति कार्य करने वाली संस्था यूएनडीपी विश्व के 170 देशों में इन लक्ष्यों की प्राप्ति पर नजर रखेगी। यूएनडीपी का प्रमुख लक्ष्य इन देशों में गरीबी को खत्म करना, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को प्रोत्साहन, पर्यावरण परिवर्तन और आपदा परिवर्तन पर कार्य तथा आर्थिक समानता प्राप्ति आदि पर ज्यादातर केंद्रित रहेगा। एसडीजीज लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए सरकारी, निजी क्षेत्र, नागरिक समाज तथा सभी लोगों को आपसी सहयोग से काम करना होगा।
सतत विकास लक्ष्य सूचकांक। नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2019 जारी किया है। इस सूचकांक में टॉप तीन स्थान में हिमाचल प्रदेश, केरल और तमिलनाडु को रखा गया है। ये राज्य सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के मार्ग पर अग्रसर हैं। इस सूचकांक को जारी करने का उद्देश्य देश के राज्यों में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना है। इसके लिए राज्यों को सामाजिक, आर्थिक व पर्यावरण संबंधी प्रगति का मूल्यांकन करना होगा। इसके पश्चात ही भारत 2030 तक सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर सकता है। सत्रह में तेरह सतत विकास लक्ष्यों के आधार पर राज्यों के प्रदर्शन का मूल्यांकन किया गया। इसमें स्कोरिंग रेंज ज़ीरो से सौ के बीच में थी। इस सूचकांक के लिए कुल सत्रह सतत विकास लक्ष्यों में से केवल तेरह को चुना गया। इसका कारण राज्यों के पास पर्याप्त डेटा की कमी है। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में भारत का औसत स्कोर संतावन है। राज्यों का स्कोर 42 से 69 के बीच है, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों का स्कोर 57 से 68 के बीच है। इस सूचकांक में केरल और हिमाचल प्रदेश अग्रणी राज्य हैं, इनका स्कोर 69 है। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ अग्रणी है, इसका स्कोर 68 है। तमिलनाडु का स्कोर 66 है। सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में असम, बिहार और उत्तर प्रदेश का स्कोर सबसे कम है। जीरो हंगर सब इंडेक्स में गोवा, केरल, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड अग्रणी राज्य हैं। लैंगिक समानता 36, उद्योग, नवाचार तथा अधोसंरचना 44, भूखमरी मिटाने 48, सतत नगर व समुदाय निर्माण 39 में राज्यों का स्कोर अपेक्षाकृत कम है। आइए अब देखते हैं यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न में क्या है। सतत विकास लक्ष्यों के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला, लक्ष्य 10 आर्थिक असमानता। दूसरा, लक्ष्य छठा, लैंगिक समानता। तीसरा, लक्ष्य पांचवा, स्वच्छ जल एवं स्वच्छता। चौथा लक्ष्य दूसरा, शून्य भूखमरी यानी भूखमरी उन्मूलन। नीचे दिए गए कूट से सही कथन का चयन करें। ए केवल एक और चार, बी एक और दो, सी एक दो तीन, डी दो तीन और चार। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में दें। धन्यवाद।